नमस्कार मैं हूँ आयूशी आपके साथ और आप देख रहे हैं हमारा खास बुलिटिन गंगा सवेरा यूपी और उत्राखेंट की हर बड़ी खबार अस बुलिटिन में आपके साथ ने होगी नमस्कार मैं हूँ आपके साथ जया मिश्राज चाहे बात राजनिती की हो या फिर अपरात की हो या फिर जन सरुकार की हर खबर आपको यहां तफसील से बताएंगे बिल्कुल तो देखे खबरों में धार के साथ साथ तीज रफ़तार भी होगी और हर खबर आप तक पहुचाने का मादा है हमारा और इस बुलेटिन में होगा आज मॉर्निंग का हर अपडेट वो भी खास उन्दाज हूँ तो जलिए जल्दी से शुरू करते हैं हमारा खास बुलेटिन गंगा सवेरा और सुप्रीम कोट के आदिश पर नॉइडर की ट्विन टार को जमिदोस करने का काउंटडाउन भी शुरू हो गया है और लगातार इसे लेकर तयारिया भी की जा रही थी और काउंटडाउन शुरू हो गया है जिसके लिए विस्पोर्टक लगाने का काम पूरा हो गया है इंतजार है 28 अगस का 3700 किलो विस्पोर्टक से ट्विन टार को द्वस्त किया जाएगा इससे पहले 25 अगस को ब्लास का मॉक ट्रिल होना है जिसे लेकर जो फाइनल तयारिया है वो आज पूरी की जाएगा सिर्फ बारा सेकेंड सेती सो किलो बारूर और ताश के पतो की तरह बिखर जाएगा ट्वेंट टावर उल्टी गिंती शिरू हो चुकी है नॉईडा के बीच ओ बीच बना ये वही सूपर टेक टुइंग टावर है जिसे 28 अगस को जमीन दोस किया जाना है इस खास उपरेशन को अंजाम देने के लिए 3700 किलो बारूर का इंतजाम किया गया है दोनों ही टावर्स में विसफोटक लगाने काम 16 टीमों की मौजूदगी में पूरा भी कर लिया गया है अब 25 अगस को धमाके का मौक ड्रिल होना है उसके बाद 28 अगस को अंतिम बलास्ट किया जाएगा लेहाज़ा बुदवार को रिहर्सल से पहले फाइनल तैयारियों का जायजा अलग-अलग विभाग की टीम लेंगी बता दे सुप्रीम कोट के आदेश पर 28 अगस को ब्रश्टाचार की इस इमारत को जमीन दोस्ट करने की हर तैयारी जोरो शोरो पर है ठीक इसी दिन दो बजे ये इमारत जमीन दोस्ट कर दी जाएगी 28 अगस करीब दोपहर दो बजे ब्लास्ट होगा जिसके लिए इलाके में हाई अलट जारी होगा दोनों इमारतों को गिराने में 12 मिनट तक का समय लगने वाला है जिसके लिए हर टावर में दो-दो विस्वोर्ट किया जाएंगे इसमें प्राइमरी और सेकेंडरी नाम दिया गया है प्राइमरी में बेस्मेंट, ग्राउंग फ्लोर समेथ पहले, दूसरे, छटे फ्लोर पर ब्लास्ट होगा प्राइमरी में 10-वे, 14-वे, 22-वे, 26-वे, 30-वे फ्लोर पर ब्लास्ट सेकेंडरी में पहले 29 मंजिल के सियान टावर में दिस्वोर्ट होगा कुछ सेकेंड बाद 32 मंजिला एपेक्स को दमीन दोस किया जाएगा बारूद भरने के लिए 98106 किये गए थे नोड़ा के एक्टिविन टावर को 28 अगस्त को गिराया जाएगा और उसके पहले तमाम सारी तयारिया की जारी लगातार एक्स्प्लोजन लगाने का काम यहाँ पे चल ला है बिल्डिंग में अगर बात के तो एक बार तस्वीरे आपको दिखाना चाहेंगे तो ऐस पास की बिल्डिंगें हैं उनको किसी तरीके से नुकसान न पहुंचे उनमें किसी तरीके से डस्ट से लेकर के तमाम सारे जो पार्टिकल्स हैं वो न पहुँचे इन तमाम सरी चीज़ों को लेकर के विशेशख़ ख्याल लखा जाएगा तो इसी के लिए अगर बात के तो आसपास की बिल्डिंगों में फाइवर शीट लगाई जा रही जिससे की तमाम सरी जो आसपास की बिल्डिंगें है वो सुरक्षित रहे दिल्ली के कुतो मिनार से भी उचे नॉइडा में सूपर टैक के अवैट टूइन टावर 28 अगस को धस्त की जाने वाली भारत की सबसे उची इमारत बन जाएगी बिरो रिपोर्ट एबीपी गंगा यूपी दिल्ली में आतंकी हमले की तयारी करने वाला पूड़े से गिरफ्तार हो चुका है आरूपी पूडे से गिरफ्तार आतंकी जुनैद यूपी में हमले की तयारी कर रहा था ये सूत्रों के हवाले से आपको बड़ी जानकारी दे रहे हैं भाजपा की रैलियों पर हमला करने की उसकी योजना थी इसके अलाबा नरसिंगा नंसरस्वती, जितिंद्र नराण संदीप आचारे पर हमले का भी इसका प्लान था यूपी में रवाना होने से पहले आतंकी जुनायद को ATS ने धर्द बोचा सूत्रों की बाने तो हमले को अंजाम देने के लिए जुनायद के अकाउंट में पाकिस्तान में बैठा माश्चर माइन पैसे भेचने वाला था लेकिन उससे पहले ही महराश्ट की ATS ने धर्द बोचा एक बड़ी गिरफतारी देखिये की गई है एक हमले की साजिश रची जा रहे थे इसके लावा पूड़े से गिरफतारी की गई है आतंकी जुनेद की अब उसके कनेक्शन को खंगाला जा रहा है और यूपी रवारा होने से पहले ही उसकी गिरफतारी पूड़े से की गई ये बड़ी खबर आपको लगातार हम दे रहे हैं यूपी दिल्ली में आतंकी हमले की साज़ेश का खुलासा हो चुका है सूत्रों के हवाले से खबर है कि आतंकी हमले की साज़ेश कर रहा था जुनेद लेकिन उससे पहले उसकी गिरफतारी हो गए इसके लावा देखिए गायक संदीप आचारे पर भी हमले की योजना वो तयार कर रहा था आतंकी जुनेद यूपी में हमले की फिर्याक में था सूत्रों के हवाले से बेहद हैं जानकारी आपको दे रहे हैं हलाकि इस मसले पर अब कनेक्शन जो सामने आएगा उसके लिए इंतिज़ार है लेकिन माना जा रहा है कि पाकिस्तानी कनेक्शन भी इसका निकल कर सामने आ रहा है और चली अबात अबास अंसारी की करते हैं दरसल माफिया मुखतार के बेटे अबास अंसारी को गिरफतार करने के लिए अब लगनाव कुलिस के पास सर्फ 24 घंटे का वक्त बचा है खबर ये है कि अबास को पकड़ने के लिए यूपी के कोने कोने समेट कुल आठ प्रदेशों में पुलिस दविश भी दे रही है क्योंकि खबर ये भी है कि अबास अंसारी कोट में सरेंडर करने की फिराग में है अगर इन 24 घंटों में पुलिस अबास अंसारी को नहीं पकड़ पाई तो तीसरी बार फज्याद जिलनी पड़ेगी पुलिस को अब ये 24 घंटे लखनो पुलिस के सामने सबसे बड़ी चुनौती है हाला कि अबास अंसारी के सरेंडर करने की खबरों के बीच लखनो पुलिस ने कोट के आसपास मुस्तैद रहने की तयारी कर रखी है अब देखना ये होगा कि चुहे बिल्ली के स्खेल में ये 24 घंटे किसके लिए निनायक साबत होते है अबास अंसारी जो कि कभी भी सरेंडर कर सकता है ये जानकारी है इस फिराक में वो है लेकिन पुलिस के सामने सर्फ 24 घंटे की मौहलत है 24 घंटे का वक्त है और इसी 24 घंटे में क्या पुलिस अबास संसारी को बगड़ पाती है गिरफतार कर पाती है ये देखना होगा क्योंकि ये तीसरी दफा है जब पुलिस के सामने ये बड़ी चुनौती है पुलिस को मौका भी मिला है कि अब बास संसारी को पकड़ कर वो कोट में पेश करे लेकिन अब तक पुलिस के हाथ खाली है और चलिए इस खबर पर और ज़्यादा जानकारी देने के लिए समधाता विवेक तुरपाथी लखना उसे सीधा सवक्त हमारे साथ जुर्दे है आईशी आपको याद होगा कुछ दिन पहले अबास अंसारी की लोकेशन पंजाब में मिली थी पंजाब में उसके पिता माफिया डॉन मुक्तार अंसारी पंजाब जेल की रोपड जेल में लंबे समय तक रहे और वहाँ पर उनके अच्छे लोग हैं अच्छे सूत्र हैं और मंत्री कई विधाय कई आईएस कई आईपीएस अपसर उनकी आओ बगट में लगे रहते थे जेल में इसकी जाज भी हो रही है पंजाब के जो अभी चीफ मिनिस्टर है उन्होंने जाज शुरू कर दिये तीन आईपीएस अपसरों की एक कमेटी बनाई है जाज करने के लिए तो वहाँ पर अबास की लोकेशन मिली थी कुछ दिन पहले और पुलिस टीम इस सबर पंजाब में पाया है और कोर्ट में पैरवी करने के लिए अपने वकीलों से मिल रहा है मेट्रो सिटी में उसके भाई मन्नु अंसारी जो विधायक है चिचिरे भाई है उनके उनका फ्लैट है वहाँ पर उसके होने की जानकारी मिली थी पुलिस टीम पहुची हलाकि अबास वहाँ नही की गई लखनौ में 11 ठिकानों पर चानबिन की गई थी लेकिन अबास नहीं मिला इसके पहले 27 जुलाई का समय दिया था MPLA कोट ने अबास को पकड़ कर कोट में पेश करने का उस समय पुलिस नहीं पकड़ पाई उन्होंने मियाद बढ़ाने को कहा 10 अगस तक का समय दिया तब भी पुलिस अबास को नहीं पकड़ पाई पुलिस ने एक बार फिर मियाद बढ़ाने को कहा तो अब 25 अगस यानी कल की तारीक पर उसको कोट में पेश करना है किसी भी सूरत में पुलिस के लिए चिनोती है बड़ी कि कैसे अबास को पकड़ेंगे तो अबास कोशिश कर रहा है कि वो पुलिस के दाओं से बसते हुए दाओं पेश जो चल रही है पुलिस जो उसके लिए जाल बिछाया है उससे बसते हुए अपने आपको कोट में सरेंडर कर दे धोकाद़ी का मामला है राहत नहीं मिलनी है उसको वो जानता है गिरफतारी होनी तैय है या गि पिछने की और कोई सूरत रही है अगर वो पुलिस की गिरफत में आता है तो पुलिस एक दरसे अपना पीट ठोकेगी कि इतने बड़े विधायक की गिरफतारी कर ली माफियाड और मक्तार अनसारी लेकिन फिलहाल अबास का कोई सुराग नहीं मिल रहा है ये पता चल रहा है कल राज जो पुलिस टीमें लकनओ में बारा पुलिस टीमें चानबीन कर रही है ये पता चला है कि अबास कल रात को ही बारा बंकी में हो सकता था या लकनओ में आस पास के जनपदों में उसकी लोकेशन के बारे में एक अंदाजा मिला सुत्रों से पुलिस को एक ख़ब पर मिली कि अबास हो सकता है बारा बंकी रवाना की गई है आज एक टीम वहाँ पर चानवीन कर रही है कुछ लोगों को पकड़ के पूस्ताज भी किये चुकि बारा बंकी में भी मुक्तार का अच्छा कासा हिसाब किताब है एक बड़ा नेटवर्क है उसके खिलाब मुकदम भी वहाँ दर्जे और उसके लोग भी वहाँ पर मौझूद है लकनौ में भी उसके लोग मौझूद है परिवार के तमाम लोग रहते हैं यहां पर कम से कम 12 ठिकानों पर अबास की तलाश चल रही है और कोड चुकि आज कोड में वो सरेंडर भी कर सकता है आज आखरी दिन है कोड के बाहर पुलिस अभी 10 बजे जैसे ही कोड खुलेगी वैसे ही बाहर पुलिस तहरात हो जाएगी CCTV कैमरे जो कोड में लगे हुए कचेरी पर इसरवे पूरे उन पर नजर रखी जारे ही कि कोई भी ऐसा सस्पेक्टेड आदमी जो अबास की तरह जो चुकि उसी कतका होगा और ये बहुत ही निडाइक और चुनौती भरा है बहुत शुक्रिया विवेग फिल्हाल तमाम जानकारी तो देखिया अतिक एहमद हो या फिर मुक्तार अंसारी जाच एजंसियों का एक्शन हर किसी को चुब रहा है और लगातार एक्शन भी किया जारा है मुक्तार मुक्तार अंसारी के खिलाभ कोस दे पहले एटी का एक्षिन हुआने लेकिन अब जा चेडेंसी के राट पर मुक्तार अनसारी के ससुर भी है। जब वक्त अच्छा होता है तो सगत समंधि भी खूब जब एश करते हैं लेकिन जब वक्त बुड़ा आता है तो परेशानी भी सब के हिस्से में बढ़ती है कुछ ऐसा ही हुआ है मुख्तार अंसारी और उसके खरीबियों के साथ अब जाच की आच मुख्तार के ससुराल तक पहुँच गई है एडी ने मुख्तार अंसारी के ससुर जमशेद रजा को नोटिस भेजा है मुख्तार के साले आतिफ रजा को भी नोटिस भेजा गया है जबके लखनव के परपर्टी डीलर शादाब को भी नोटिस मिला है हाल ही में एडी ने मुख्तार के बारह ठिकानों पर च्छापा मारा था अब इन संबंधियों के बयान लेने के लिए नोटिस जारी किये गए है दरसल च्छापे मारी के दौरान एडी को करोरों रुपेयों के लेन देन का पता चला और कार्टवाई से पहले एडी मुख्त मुख्तार के ससुर समेत तमाम लोगों का पक्ष जानना चाहती है यानि जल्द ही एडी के दफ्तर पर मुख्तार के ससुर हाजिरी लगाएंगे और चली स्मीच आपको एक और बड़ी खबर बता दे यूपी में फिर से तबादला एक्सप्रेस चली है और 13 आईयस अधिकारियों का ट्रांसफर हो चुका है यूपी में 13 आईयस अधिकारों के तबादले हुए ये बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं विपिन कुमार जैनको भुतत्व एवं खनी कर्ब विभाग का विशेश सचेव बनाया गया है इसके लावा आयस जगदीश को यूपी मेडिकल सप्लाई कॉर्परेशन के अपर प्रबंधक दिदेश्व की जिम्मेदारी मिली है आलोक कुमार को यूपी लोक सेवा आयुक का सचेव बनाया गया है उन्हें जिम्मेदारी दी गई है और इसके लावा भी कई इसमे नाम है देखिए खेम पाल सेंग अपर आयुक्त एवं अपर निबंधक प्रशासन सहकारिता बने रहेंगे अजे कुमार दिवेदी को कृषि उत्पादन आयुक्त शाका के विशेश और सचेव के तौर पर जिम्मेदारी मिली है और चर्चेत गौर को आगरा विकास प्राधिकरन का उपाध्यक्ष बना दिया गया है इसके अलावा जुनैद एहमद को जासी का मुख्य विकास अधिकारी बनाया गया गया गुंजवन दिवेदी को कुषि नगर का मुख्य विकास अधिकारी बनाया गया है अनुराग जैन को अमबेटकर नगर का मुख्य विकास अधिकारी बनाया गया है अगे बढ़ेंगे बात करिंगे आज पोलस विभा को CM योगी एक बड़ी सौगात देने وाले हैं। 190 पोलिस भवनों का लुकारपन करेंगे CM योगी आततनाथ क्योंकि लगाता है शिकायती मिल रही थी जड़ेल भवनों की और इन शिकायतों के अब इन शिकायतों पर नस्तारम करते हुए ये बड़ी सौगात आज CM योगी के तरफ से मिलने वाली है जहां अलिगर्ण में एक वाट का नाम पुर्वसीM स्वर्गिया कल्यान सिंग के नाम पर होगा जल्द प्रशासन इस काम को अमली जामा पहनाने में जुटा है इस बतलाव से वहां के लोगों में खुशी भी है कल्याण सिंग के नाम पर वाट का नाम कल्याण नगर रखा जाएगा रपोर्ट लेखे अलिगर की नगर पंचायत मडराक में एक वाट यूपी के पूरो मुख्यमंत्री और राजस्थान के पूरो राजिपाल स्वर्गी कल्याण सिंग के नाम पर होगा नगर विकास की और से वाट का नाम कल्याण नगर कराने के लिए जिला प्रशासन की और से प्रस्ताव भिजवा दिया गया है और अब बदलाव की तयारी चल रही है यूँ तो जिले में 19 नगरी निकाये हैं जिन में एक नगर निगम के अलावा दो नगर पालिका और 16 नगर पंचायद शामिल है और अब मडराग नगर पंचायद में एक वाट का नाम कल्याण नगर किये जाने को लेकर लोगों में खुशी है प्रशासन की माने तो नवगठित नगर पंचायद मडराग में वाटों का परिसीमन हुआ है और अब यहां एक वाट का नाम कल्याण सिंग नगर किये जाने की तयारी कर ली गई है दरसल 21 अगस्त को बाबुजी की पहली पुण्य तित्री थी और अलिगड़ ही कल्याण सिंग की जन्म भूमी है ना सिर्फ मडराग में वाट का नाम कल्याण सिंग नगर करने की तयारी है बलकि पहले भी कई सडकों का नाम बाबुजी के नाम पर रखा जा चुका है ब्यूरो रिपोर्ट एबीपी गंगा एबीपी गंगा खबर आपकी जवाब की